हाली में हमने आपको बताया था कि टाइगर श्रॉफ और दिशा पाटनी की बागी टू पहले दिन से ही चोकाने वाले आकड़े दर्ज करा सकती है और अब फिल्म ने ऐसा करना भी शुरू कर दिया है जहाँ फिल्म का डॉमेस्टिक बॉक्स ओफिस कलेक्शन भी पता नहीं चला है वही मिडल इस्ट से फिल्म की कमाई सामने आ चुकी है जिसके अनुसार ये वरुन धवन की जुड़वा टू और अक्षे कुमार की जॉली एललबी टू से पहले दिन की कमाई के मामले में आगे निकल गई है प्रेड एक्सपर्ट कोमल नहाटा ने अपने ट्वीट से लोगों को ये जानकारी दी है कि फिल्म बागी टू ने मिडल इस्ट के सिनेमा घरों से पहले दिन 325,000 डॉलर की कमाई की है फिल्म बागी टू की पहले दिन की ये कमाई जहां वरुन धवन की जुडवा टू के पहले दिन की कमाई से 25% ज्यादा है तो वही जॉली एललबी टू की पहले दिन की कमाई से 65% ज्यादा है आपको बता दे कि ये तीनों ही फिल्म फॉक्स टार के बैनर के अंडर बनाई गई है जहां टाइगर श्रॉफ और दिशा पाटनी की बागी टू ने अपने पहले दिन की कमाई से मिडल इस्ट में जुड़वा टू आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताए और बॉलिवुड से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए एनमेफ निउस